नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज Nitish cabinet की बैठक में कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर लगेगी मुहर। बिहार पुलिस की बहाली में अभी उम्र सीमा में नहीं मिलेगी छूट। बिहार के Jamui में टला बड़ा हादसा। Dhoni के नाम पर साइबर ठगी। इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी में खेलेंगे रॉबिन उथप्पा और यूसुफ पठान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज Nitish cabinet की बैठक में कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर लगेगी मुहर। आज मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा मुख्य सचिवालय के कैबिनेट हॉल में साढ़े चार बजे एक बैठक बुलाई गई है, जिसमें कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगाई जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार इस बैठक में पद सृजन को लेकर सरकार के द्वारा बड़ा फैसला लिया जा सकता है। जानकारी के लिए बता दें कि पिछले सप्ताह जब कैबिनेट की बैठक की गई थी, उस बैठक में सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर सरकार ने फैसले लिए थे और साथ ही कई जुर्माने का भी प्रावधान किया गया था। इसके अलावा बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के गठन करने का फैसला समेत कई एजेंडों पर मुहर लगाई गई थी। शराबबंदी के फायदे जानने के लिए सर्वे कराएगी नीतीश सरकार। भले ही बिहार में शराबबंदी सफल न हो पाई हो, लेकिन फिर भी बिहार सरकार शराबबंदी के फायदे जानने के लिए एक बार फिर सर्वे कराएगी। बता दें कि शराबबंदी को लेकर पहला सर्वे वर्ष 2016 से 17 में कराया गया था, जिसमें नतीजे अच्छे आए थे। हालांकि इस सर्वे की शुरुआत कब से होगी, इस बारे में अब तक कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है। वही माना जा रहा है कि Nitish kumar के ऐलान के बाद जल्द ही सर्वे की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी और बिहार सरकार यह जानने की कोशिश करेगी कि बिहार में शराबबंदी से कितना फायदा मिला है। नीतीश सरकार के खिलाफ BJP उतरेगी मैदान में। बिहार में हुए शराब कांड को लेकर BJP लगातार नीतीश सरकार के खिलाफ अपना आंदोलन कर रही है। ऐसे में एक बार फिर BJP के विधायक और एमएलसी नेता नीतीश सरकार के खिलाफ महाधरना करने की तैयारी कर रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 21 दिसंबर को BJP के सभी विधायक और एमएलसी नेता नीतीश सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करने के लिए BJP कार्यालय के समक्ष धरना देंगे। बताते चले कि अब तक बिहार में जहरीली शराब से मरने वालों की संख्या सत्तर के पार पहुंच चुकी है। वहीं इस पर BJP की मांग है कि राज्य सरकार शराब से मरने वाले लोगों के परिवार वालों को मुआवजा मुहैया कराए। नए साल के लिए इस तारीख से होगी Patna zoo में advance booking. नए साल को लेकर Patna zoo में advance booking होने वाली है। बता दें कि advance booking कराने की तारीख 25 दिसंबर से निर्धारित की गई है, लेकिन नए साल के उपलक्ष्य में सिर्फ एक दिन के लिए वयस्क के लिए टिकट का दाम सौ रुपए और बच्चों के लिए पचास रुपए निर्धारित किया गया है। हालांकि अगर आम दिनों में टिकट की कीमत की बात की जाए तो आम दिन वयस्क के लिए तीस रुपए और बच्चों के लिए दस रुपए के टिकट दिए जाते हैं। वहीं वैसे लोग जो आम दिनों में आरएफआईडी कार्ड से जू में प्रवेश कर पाते थे, वे सभी एक जनवरी को उस कार्ड की सहायता से प्रवेश नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा एक जनवरी को लोग जू के अंदर केवल शाकाहारी भोजन ही ले जा सकते हैं।
बिहार के Jamui में टला बड़ा हादसा। आज मंगलवार की सुबह बिहार के Jamui जिले में हावड़ा दिल्ली मेन लाइन के क्यूल झाझा रेलखंड पर नरगंजों के समीप रेलवे लाइन टूटे होने के कारण होने वाला रेल हादसा टल गया। दरअसल बता दें कि मौके पर रहते हुए ड्यूटी पर तैनात लाइनमैन की नजर टूटी रेलवे लाइन पर पड़ी, जिसके बाद उसने इस बात की सूचना महकमे के वरीय पदाधिकारियों को दी, जिस वजह से ट्रेन हादसा होने से रोका जा सका। वहीं इस घटना के सामने आने के बाद कई ट्रेनों के परिचालन को बाधित कर दिया गया। वहीं जानकारी मिलने के बाद रेलवे के अधिकारी और कर्मियों की टीम के द्वारा टूटे हुए रेल पटरी की मरम्मत की जा रही है। पूर्व DGP SK Singhal बोले, अब कुछ याद नहीं रखना चाहता। शराब से हुई जहरीली मौत को लेकर पूर्व DGP SK Singhal ने कहा कि इस घटना की विफलता का बड़ा कारण पुलिस इंटेलिजेंस का फेल होना है, लेकिन अब तक की जांच में यह स्पष्ट हो गया है कि किसी भी थाने से स्पिरिट की न तो चोरी हुई है और न ही बेची गई है। उन्होंने बताया कि जांच से यह पता चला है कि शराब आसपास के बॉर्डर एरिया से बिहार में पहुंची है। इसके साथ ही उन्होंने दो साल के कार्यकाल की उपलब्धियों को गिनाते हुए कहा कि मैंने अपना रोल प्ले किया, अब कुछ याद नहीं रखना चाहता हूँ, न अच्छा और न बुरा। मुख्यमंत्री की कृपा और अदृश्य शक्ति ने मुझे बतौर डीजीपी काम करने का मौका दिया। हमेशा दूसरों के बारे में सोचने और सभी को सम्मान देने का मूल मंत्र दिया। खेसारी लाल यादव और पवन सिंह को Rani Chatterjee ने दी नसीहत। भोजपुरी इंडस्ट्री की क्वीन यानी Rani Chatterjee ने एक निजी टीवी चैनल से बात करते हुए भोजपुरी इंडस्ट्री में फैल रहे जातिवाद जहर को लेकर अपनी बातें रखी हैं। उन्होंने कहा कि पहले भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री थी, लेकिन आज के समय में भोजपुरी सिमट कर केवल एल्बम इंडस्ट्री में बनकर रह गई है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि आज के समय में भोजपुरी इंडस्ट्री में जातिवाद काफी बढ़ गया है। खुद को बड़े स्टार कहने वाले भी जातिवाद को लेकर एक दूसरे पर टिप्पणी करते नजर आ रहे हैं। खेसारी लाल और पवन सिंह को लेकर Rani Chatterjee ने कहा कि उन्हें अभद्र गाने नहीं गाने चाहिए, किसी जाति और किसी का नाम लेकर गाना किसी के लिए नहीं बनाना चाहिए। Dhoni के नाम पर साइबर ठगी। बिहार में साइबर ठगी जैसे मामले बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में अब एक और मामला सामने आ गया है। बता दें कि इस बार साइबर ठगी बिहार की राजधानी पटना में भारतीय क्रिकेटर महेंद्र सिंह Dhoni के नाम पर की गई है। जानकारी के लिए बता दें कि यह मामला पटना के पत्रकार नगर थाने का है। बदमाशों ने Dhoni को अपनी कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बता लोगों को ठगा है। हालांकि पुलिस के द्वारा इस मामले पर कार्रवाई कर अब तक अंतर्राज्यीय Cyber fraud गिरोह के पांच बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं वहीं छापेमारी कर अपराधियों के पास से एक दशमलव चार पांच लाख कैश, दस मोबाइल, एक लैपटॉप, चार डायरी, एक पल्सर बाइक, धानी फाइनेंस नाम की फर्जी कंपनी के डॉक्यूमेंट्स भी बरामद किए गए हैं। बिहार के नए डीजीपी ने शराब तस्करों के लिए लिया चार्ज। बीते दिन सोमवार को बिहार को उसका नया डीजीपी मिल गया। बता दें कि डीजीपी आरएस भट्टी ने सोमवार की देर शाम अपना कार्यभार संभाला और रात करीब आठ बजे पुलिस मुख्यालय सरदार पटेल भवन पहुंचे। इस दौरान मिली जानकारी के अनुसार डीजीपी ने अपना पदभार ग्रहण करते ही सबसे पहले उन्होंने प्रदेश के अपराधों के साथ जहरीली शराब कांड समेत तमाम प्रमुख आपराधिक घटनाओं के साथ ही मुख्य अपराधियों के बारे में जानकारी ली। वहीं बताया जा रहा है कि सभी पहलुओं पर गहन समीक्षा करने के बाद जल्द ही सभी पुलिस अधिकारियों के साथ आर एस भट्टी एक बैठक आयोजित कर उन्हें अहम निर्देश देंगे। बिहार पुलिस की बहाली में अभी उम्र सीमा में नहीं मिलेगी छूट। ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने गृह विभाग की ओर से सरकार का पक्ष रखते हुए विधानसभा में बिहार पुलिस की बहाली में उम्र सीमा में छूट को लेकर भागलपुर के विधायक अजीत शर्मा के तारांकित प्रश्न का जवाब देते हुए कहा कि पुलिस की बहाली में उम्र सीमा पर छूट देने का अधिकार सरकार को है और इस वक्त सरकार के पास इस तरह के विचार का कोई प्रस्ताव नहीं आया है, इसलिए बिहार पुलिस की बहाली में उम्र सीमा में कोई छूट नहीं दी जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगले साल 2023 में सिपाही से लेकर दरोगा और विभिन्न संवर्गों को मिलाकर कुल सत्तर हजार पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। Shreyasi Singh ने जीता स्वर्ण पदक। Jamui की विधायक और अंतर्राष्ट्रीय शूटर Shreyasi Singh ने एक बार फिर बिहार का नाम रोशन कर दिया है। बता दें कि नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में दो कांस्य पदक जीतने के बाद अब Shreyasi Singh ने जयपुर में खेले गए द्वितीय दिग्विजय सिंह मेमोरियल चैंपियनशिप 2022 के शॉटगन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। वहीं Shreyasi Singh की इस उपलब्धि पर जीत की बधाई देते हुए भाजपा Jamui जिलाध्यक्ष कन्हैया सिंह ने कहा कि हम सब Jamui समेत पूरे बिहार वासियों का गर्व है कि Shreyasi Singh राष्ट्रीय स्तर पर बिहार का और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का प्रतिनिधित्व करती है। इसके अलावा भाजपा जिला उपाध्यक्ष बृजनंदन सिंह, दुर्गा केशरी गोपाल कृष्ण एवं अजय पासवान ने भी Shreyasi Singh की जीत पर उन्हें बधाई दी। Prashant Kishor ने Nitish kumar की पार्टी को लेकर की भविष्यवाणी। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा यह साफ कर दिया गया है कि आरजेडी और जेडीयू का विलय नहीं होगा, वहीं दूसरी ओर राजनीति राजनीतिज्ञ Prashant Kishor ने अपने जन सुराज पदयात्रा के दौरान कहा था कि जेडीयू का कोई भविष्य नहीं है। इसी बयान को Prashant Kishor ने अब अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो पोस्ट शेयर कर कहा है। उन्होंने कहा है कि जेडीयू के बैनर के तहत राजनीति करने वाले लोग समझ रहे हैं कि ये नाव धीरे धीरे डूब रही है, जेडीयू का कोई भविष्य नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा हो या बड़ी संख्या में वर्कर नेता जो पिछले दस बीस साल से जुड़े रहे हैं, वे लोग पदयात्रा के दौरान मिलते रहते हैं। तो हर व्यक्ति को इस बात का एहसास है कि जब Nitish kumar के चेहरे पर वोट नहीं पड़ेगा, जेडीयू का संगठन कोई नीचे नहीं है, नहीं तो आखिर राजनीति आगे चलेगी कैसे। बिहार में दो ही दल है, एक नरेंद्र मोदी की BJP और दूसरा लालू यादव का आरजेडी। शराबबंदी कानून को लेकर BJP का बड़ा खुलासा। एक तरफ जहां बिहार में जहरीली शराब से हुई मौत को लेकर मुख्यमंत्री चारों ओर से घिरे हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर BJP ने एक बड़ा खुलासा कर दिया है। BJP के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने बिहार में शराबबंदी कानून और Nitish kumar को जिद को लेकर कहा है कि BJP नीतीश के साथ सत्ता में रहते हुए दो साल से शराबबंदी कानून खत्म करने की आवश्यकता बता रही थी, क्योंकि इसे जमीन पर लागू नहीं किया जा सका है। हम चाहते थे कि शराबबंदी से जिन गरीब परिवार और कमजोर लोगों पर अत्याचार हो रहा है उसे खत्म कर दे, लेकिन Nitish kumar की सनक ने ऐसा होने नहीं दिया।
इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी में खेलेंगे रॉबिन उथप्पा और यूसुफ पठान। दुबई कैपिटल्स के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय और भारतीय क्रिकेट से संन्यास ले चुके यूसुफ पठान और सितंबर में भारतीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा करने वाले रॉबिन उथप्पा अगले महीने संयुक्त अरब अमीरात में शुरू होने वाली इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी के उद्घाटन सत्र में दुबई कैपिटल्स के लिए खेलेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीसीसीआई के नियमों के अनुसार बोर्ड से जुड़ा हुआ कोई भी खिलाड़ी विदेशी लीग में हिस्सा नहीं ले सकता है और ऐसा करने के लिए उसे भारतीय क्रिकेट से संन्यास लेना होगा। बताते चले कि उथप्पा ने संन्यास की घोषणा करते हुए कहा था कि वह अपने जीवन के लिए चरण के नए शुरुआत करने के लिए बहुत उत्सुक हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मृत्युंजय कुमार, कविता कुमारी, उमेश ऋषिदेव, अनवर करीम खान, रंजीत मिश्रा, बाबूलाल मरांडी, गुड्डू लाल, मुट्टू रंगीला, भान प्रकाश मौर्य, के के सिन्हा, मोहम्मद नौशद राजा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, साइबर ठगी से बचाव के लिए आप क्या क्या उपाय करते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।